तो आज किस वीडियो में बाट कहने वाले हैं बीना रिचार्ज के किसी को मेसेज कैसे भीजे अगर आपके सिम में रिचार्ज नहीं है और आप किसी को मेसेज सेंड कहना चाहते हैं तो इस वीडियो में आपको एक ट्रिक बटाने वाला हूँ जिससे आप किसी को भी message बेर सकते हैं आप के sim में discharge नहीं है फिर भी आप किसी को message send कर सकते हैं तो इसके लिए आपको कहाना क्या है सबसे पहले जो आपके mobile में जो message अब लिके सान है इससे आप open करेंगे open कहने के बाद जो है top left corner में टीलाइस का आइकन देखने को मिलेगा इसपर आप क्लिक करेंगे यहां पर जो है सेटिंग का आपसन देखने को मिलेगा अगर यहां पर नहीं मिलता है तो बोग राइट कोड़ा में जो प्रोफाल पिचर का आइकन है इसपर आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहां पर इमेल नमर पर जो जैनल काफसर मैं इस पर आप ख्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने के ब vern于 आपके सामने पेज उपेंड होगा एंड यहाँ पाहली नमर पर याँ पर रसी अचाहर पर रसीज चैट के आइक आपसर देखने को मिलेगा इसपर आप स्व करेंगे प्लिक करने के बाद आपका यहां पर मुबाइल नंबर सूप करेगा यहां पर इसके नीचे आप देखेंगे कि आपसर मिलेगा Turn on RCS चेट यहां पर लिखा है साब साब आप यहां पर देख सकते Use Wi-Fi or data for messaging when available यानि कि इसका मतलब है कि आपसर आन रहता है तो आप Wi-Fi or data on करके किसी को भी message भेज़ सकते हैं आपके SIM में recharge नहीं है फिर भी तो यह जो option है अगर आपके mobile में आप है तो आपको on कर लेना है कुछ नहीं करना है यह जो option है अगर आपके mobile में disable है तो on कर लेना है on करने के बाद आप यहां से back आएंगे एंड अपने mobile में आपको Wi-Fi connect कर लेना है किसी के mobile से आपको Wi-Fi connect कर लेना है Wi-Fi connect करने के बाद आप किसी को भी message भेज़ सकते हैं आपके SIM में recharge नहीं है फिर भी जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं किसी को भी message indeed कर सकते हैं तो simple सा iya setting आपको enable करना है और अपने मोबाइल में वाइपाई आपको कनेक्ट कहना है उसके बाद बीना रिचार्ज के भी आप किसी को भी मेशेज देश सकते हैं उस वीडियो में इतना ही मैं मिलता हूँ फिर किसी नेश वीडियो में